हलो गाईज अपूरो शर्मा के कीचन में आप सभी का एक बार स्वागत है तो आज हम आपके साथ शेयर करेंगे कच्छे केले की सबजी तो चलिए हम बनाते हैं कच्छे केले की सबजी अभी हम बनाएंगे कच्छे केले की सबजी तो यह मैंने 500 ग्राम केले लिए हैं, दो हरी मिर्ची, 4-5 लैसुन की कलिया, एक टुकड़ा अद्रग और एक टमाटर टमाटर, मिर्ची, अद्रग और लैसुन का बना लूँगी, मैं पेस्ट, ग्राइंड कर लूँगी इसे और केलो को कट कर लेते हैं, सबसे पहले हम केले कट करेंगे, दोनों साइड से डंठल हटा देंगे और से चिलेंगे आधी आधी इंची के शेप में इसे कट कर लेंगे, सबी केले कट हो गए हैं और अभी हम इनको हलका सा उबा लेंगे, बस हलका ही उबा लाना है इसमें हलकी सीज में हलती डाल देंगे तो केलो में एक उबाल आ गया है, गैस की फ्लेम कर देती हो बन और अभी हम इसे निकाल लेते हैं सबी केले थोड़े सोफ हो गए है, इस पर हमने कडाई चड़ा दी है और इसमें मैंने एक चमच बड़ा चमच ओईल डाला है तेल गरम हो गया है तो अभी मैं इसमें थोड़ा जीरा डाल दूँगी साथ ही मैं डालूँगी थोड़ी साउप एक चुट की बार हींग डाल रही हूं जो टमाटार मिर्ची अद्रक होई है जो हमने ग्रैंड किया था वो भी मैं इसमें आप एक बार ही और एक बार ही जोड़ा दाल देके प्सकाइब आप पड़क्च तो आप आप एक चमस लाल मेच्ची, थोड़ी हल्दी, एक चमस के करीब हैं धन्या पाउडर डाला है, और सभी को अच्छे से फ्राई कर लेंगे, और अभी मैं डाल दूंगे ये केले, और पांच मिनट के लिए इसे कवर्ट करके, कुक करेंगे, अभी मैं इसमें एड़ करूंगी थोड़ा, अमचूर पाउडर, आधी चमस के करीब, और एक चमस के करीब मैं गरा मसाला एड़ कर रही हूँ, और सभी को अच्छे से मिक्स कर देती है, और दो मिनट के लिए इसे ढख कर कुक करते हैं, दो मिनट हो गई है, और हम इसे चेक कर लेते हैं, तो सब्जी बनकर त्यार हो गई है, कैस की चेम कर दती हूँ, तो अभी हमने इसमें सरुसिंग प्लेक में निकाल लिया है, तो केले की सब्जी बनकर त्यार हो गई है, यह देखिए कितनी अच्छी बनकर त्यार हुई है, झाल, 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 झाल